Good morning, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर यानी hypertension के आयुर्वेदिक इलाज के बारे में। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम जानते हैं ब्लड प्रेशर क्या होता है। दोस्तों, हमारा हार्ट ब्लड वेसल्स यानी हमारे शरीर के अंदर जो खून की नलियां हैं उनके अंदर ब्लड को पंप करता है। तो जब ये ब्लड को पंप करता है हार्ट, तो उनके अंदर जब ब्लड बहता है खून की नलियों के अंदर, तो उनके अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है। जब किसी पाइप के अंदर पंप के ज़रिए से कोई लिक्विड पंप किया जाता है यानी धकेला जाता है, तो उन नलियों के अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ इस केस में वो प्रेशर क्या कहलाता है, ब्लड प्रेशर कहलाता है, क्योंकि हार्ट एक पंप है और वो ब्लड वेसल्स यानी खून की नलियों के अंदर ब्लड को पंप कर रहा है। तो खून की नलियों के अंदर जो ब्लड का प्रेशर होता है, जिस प्रेशर के साथ वो बह रहा है, वो कहलाता है ब्लड प्रेशर। अब ये ब्लड प्रेशर भी दो समय पर नापा जाता है। एक उस समय जब ये ब्लड हार्ट के द्वारा पंप किया जाता है, उस समय प्रेशर ज़्यादा होता है, और जब ये ब्लड वापस हार्ट के अंदर आता है यानी हार्ट जो है वो फैल रहा होता है, डायस्टोल की कंडीशन में होता है, तो उस कंडीशन में ब्लड प्रेशर थोड़ा सा कम हो जाता है। तो दोनों ही की एक नॉर्मल रेंज है। जो सिस्टोल वाला ब्लड प्रेशर है यानी जब पंप किया जा रहा है ब्लड को, प्रेशर हाई है, उसकी जो नॉर्मल रेंज होती है वो लगभग 120 मिलीमीटर ऑफ एचजी के अराउंड आसपास होती है। और जब ब्लड वापस हार्ट के अंदर आ रहा होता है तो उस समय चूंकि नलियों में ब्लड कम रह गया है तो उसका प्रेशर भी कम रह जाता है, तो उसकी जो नॉर्मल रेंज होती है वो 80 मिलीमीटर एचजी के अराउंड होती है, यानी 80 मिलीमीटर के इधर उधर थोड़ा सा होता है। ये नॉर्मल है। अब क्या होता है कि किसी वजह से अगर ये जो प्रेशर है ये बढ़ने लगता है, या तो इसकी वजह होती है कि जो ब्लड वेसल्स हैं, जो खून की नलियां हैं वो संकरी हो गई हैं, जिसकी वजह से प्रेशर उनमें ज़्यादा बढ़ा रहने लगता है, या फिर और भी बहुत सारी वजह हो सकती हैं जिसकी वजह से प्रेशर ब्लड वेसल्स के अंदर बढ़ बढ़ा रहता है। इस कंडीशन को कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर या मेडिकल लैंग्वेज में hypertension. दोस्तों, इसका उस वाली टेंशन से कोई लेना देना नहीं जो दिमागी टेंशन होती है। ये hypertension है यानी कि ब्लड वेसल्स के अंदर खून के प्रेशर का बढ़ा हुआ होना। तो दोस्तों, ये सिस्टोलिक भी बढ़ा हुआ हो सकता है, यानी जो 120 मिलीमीटर वाला था वो भी बढ़ा हुआ हो सकता है, और डायस्टोलिक भी बढ़ा हुआ हो सकता है, यानी 80 मिलीमीटर वाला भी बढ़ा हो सकता है। दोनों भी बढ़े हुए हो सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एक बढ़ा होता है, एक कम होता है। कुल मिलाकर अगर लगातार ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है, ख़ासतौर से सिस्टोलिक अगर 140 मिलीमीटर से ज़्यादा बना रहता है या फिर डायस्टोलिक 90 मिलीमीटर से ज़्यादा बना रहता है, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं कि ये बंदा अब hypertension से जूझ रहा है। तो यहाँ तक थी बात हाई ब्लड प्रेशर की। अब जानते हैं कि इसका आयुर्वेदिक इलाज क्या है। दोस्तों, इसका आयुर्वेदिक इलाज मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप इसको लिख लीजिए। उससे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि hypertension को ayurveda की भाषा में रक्तगत वात कहा जाता है। तो इसका आयुर्वेदिक इलाज है, सुबह शाम आपको जहर मोहरा 250 मिलीग्राम, hridyarnava rasa 250 मिलीग्राम, सर्पगंधा घनवटी 250 मिलीग्राम, अर्जुन की जो छाल होती है उसका चूर्ण 3 ग्राम। ये सारी चीज़ें जहर मोहरा 250 मिलीग्राम, hridyarnava rasa 250 मिलीग्राम, सर्पगंधा घनवटी 250 मिलीग्राम और अर्जुन की छाल का चूर्ण 3 ग्राम, ये सुबह शाम आपको मधु यानी शहद से लेने हैं। दोस्तों, अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप मधु का इस्तेमाल ना कीजिए, आप ये पानी से भी ले सकते हैं। दूसरे, आपको भोजन के बाद दोनों समय आपको Rason guggul लेना है, इसकी 2 टेबलेट लेनी है। तो ये आप जो है 2 टाइम भी ले सकते हैं, यानी कि दोपहर को खाने के बाद, रात को खाने के बाद। लेकिन ज़्यादातर आयुर्वेदिक डॉक्टर 3 बार बताते हैं, सुबह नाश्ते के बाद, दोपहर खाने के बाद और रात को खाने के बाद। तीसरी चीज़ आपको लेनी है arjunarishta, इसकी 20 एम एल मात्रा लेनी है, 20 एम एल जल में मिलाकर दोनों समय भोजन के बाद लेना है। ये 3 समय नहीं लेना है, भोजन के बाद 2 समय लेना है। और चौथी चीज़ है jatamansi churna, वो 3 ग्राम किसी भी एक समय जल से लेना है। तो दोस्तों, इसमें मैंने आपको 4 चीज़ें बताई हैं। शुरू में सुबह शाम के हिसाब से उसमें 4 चीज़ें हैं, जहर मोहरा, हृदयार्णव, सर्पगंधा घनवटी, अर्जुन त्वक चूर्ण। दूसरी Rason guggul है जिसकी मैंने आपको 2 टेबलेट दिन में 3 बार बताई है। तीसरे arjunarishta है जो 20 एम एल दिन में 2 बार भोजन के बाद है, इसको कभी भी खाली पेट नहीं लेना है। और चौथे jatamansi churna है 3 ग्राम, ये किसी भी एक समय जल से लेना है। ये बहुत अच्छी दवाई है। साथ ही मैं बता दूं दोस्तों कि इस दवाई को लेते समय आपको एलोपैथिक दवाई छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं रिकमेंड भी नहीं करूंगा कि आप एलोपैथिक दवाई छोड़ें, दोनों आप साथ साथ ले सकते हैं। और इसके अलावा आपको दवाई लेने के साथ साथ आपको परहेज़ पर भी ध्यान देना है, तला भुना खाना कम से कम खाना है, बेहतर है कि आप छोड़ दें। इसके अलावा कुछ व्यायाम, एक्सरसाइज भी आपको करते रहना है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.